हेलो नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है lodhajiclasses के बीए प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, हिंदी साहित्य BA 2nd year के लिए हिंदी साहित्य, जिसमें कि हिंदी गद्य विधा पर हमारी चर्चा चल रही थी, तो हिंदी गद्य के अंतर्गत दोस्तों कहानी वाला सेशन हमारा चल रहा था सेकेंड यूनिट में, जिसमें अभी तक का जो सेशन हुए दोस्तों उसमें लेक्चर नंबर 11 में आज हम बात करने वाले हैं एक नई कहानी, जिसमें हम बात करेंगे पंच परमेश्वर की। जी हाँ दोस्तों, जो कि मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा लिखित है। क्लियर है? तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं अपना आज का सेशन। और आज के सेशन में विशेष रूप से जो हमें पढ़ने को मिलेगा, आज हम देखेंगे कहानी के सारांश पर फोकस करेंगे, उसकी महत्वपूर्ण व्याख्या, कुछ तथ्यों को लेंगे, उसकी व्याख्या करेंगे, प्रेमचंद के परिचय पर बात करेंगे और इनसे संबंधित अर्थात कि आज की इस कहानी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर भी डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होंगे। चलिए शुरुआत करते हैं अपने आज के सेशन की। आगे बढ़े उससे पहले जो नए स्टूडेंट हैं जो पहली बार हमारे सेशन को देख रहे हैं उनको बता दूं कि सिर्फ हिंदी साहित्य ही नहीं बल्कि बीए के ऑलमोस्ट सभी विषय, सभी सब्जेक्ट पूरे विस्तार से इसी यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर ही आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट बिना कोई फीस लिए प्रोवाइड किए जा रहे हैं, वो भी पूरे विस्तार से और नोट्स के साथ में। तो प्लेलिस्ट को विजिट करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप चाहते हैं हमारे साथ सभी विषयों को, आपके अपने सभी विषयों को पूरे विस्तार से पढ़ना, तो एक बार प्लेलिस्ट को जरूर विजिट करें। वहां पर आपको अपने सब्जेक्ट मिल जाएंगे। जो भी सब्जेक्ट आपका है उस पर क्लिक करेंगे तो वहां पर सभी लेक्चर दोस्तों पूरे क्रम से आपको देखने को मिल जाएंगे। क्लियर है? आइए अब शुरू करते हैं अपना आज का सेशन। अगर आप हमें कंटिन्यू फॉलो कर रहे हैं तो आपको बताने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन जो नए स्टूडेंट हैं उनको बता दूं दोस्तों, अभी हिंदी साहित्य में हिंदी गद्य विधा में के अंतर्गत अभी हमारी सेकेंड यूनिट चल रही है BA 2nd year के अंतर्गत, जिसमें हमारा एक कहानी वाला सेशन चल रहा है, हिंदी कहानी, ठीक है ना। तो इस पर कुछ लेक्चर अभी हो चुके हैं जिसमें हम इसके स्वरूप और विकास पर चर्चा कर, कर चुके हैं, कहानी और उपन्यास में अंतर पर बात कर चुके हैं, प्रमुख कहानियों के अंतर्गत उसने कहा था, इस कहानी को हमने इससे पहले वाले सेशन में डिस्कस किया है और आज हम बात कर रहे हैं पंच परमेश्वर की। और इसी प्रकार से पूरे चैप्टर वाइज चैप्टर हम सेशन लेते हैं। अगले सेशन में हम पुकार जो कहानी है जयशंकर प्रसाद की उस पर डिस्कस करेंगे और उसके बाद में उषा, उषा प्रियवंदा की जो कहानी है वापसी उस पर डिस्कस करेंगे। तो पूरे टॉपिक वाइज टॉपिक दोस्तों हम सेशन यहां पर ले रहे हैं। तो आज हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं ये मैं आपको प्रारंभ में ही बता चुका हूं। चलिए डायरेक्टली शुरुआत करेंगे, एक-एक करके दोस्तों सभी को समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कहानी के सारांश की। जी हाँ, ये कहानी पूरी क्या है, अगर आपने कभी ये कहानी पढ़ी हो, अगर आपके पास पुस्तक है तो आपको पूरी कहानी पढ़ने को मिलेगी। लेकिन चूंकि अभी कहानी तो काफी लेंदी है, काफी लंबी है, तो उसको यहां लेने से मतलब नहीं है, लेकिन उसका जो सारांश है, जो उसकी भूमिका है, वो मैं यहां पर लेकर आ चुका हूं, जिसे हम एक बार पढ़ेंगे। पढ़ने से ही कहानी पूरी हम जो है समझ जाएंगे कहानी किस पर आधारित है और कहानी के अंदर क्या विशेषता है।
क्लियर है? चलिए तो एक एक करके दोस्तों मैं सभी बिंदु, जो कहानी के जितने भी बिंदु है सबको पढ़ रहा हूं और पढ़ते हुए समझते हुए आगे बढ़ते हैं, जिससे कि हमें इसके क्वेश्चन आंसर या इसकी भूमिका को समझने में ज्यादा समस्या ना आए, ताकि आगे वाले बिंदुओं को करने में दिक्कत ना आए, ठीक है ना। लेकिन फिर से रिपीट कर रहा हूं, कहानी पर फोकस कीजिए। कहानी में कुछ भी रटन, रटने जैसा कुछ नहीं होता है, सिर्फ एक बार पढ़ना होता है, समझना होता है। एक बार कहानी को अच्छे से आपने समझा, पढ़ा, फोकस किया तो यकीन मानिए सभी प्रश्न आपसे आसानी से लग जाएंगे, अन्यथा प्रश्न में गड़बड़ होगी ही होगी, ठीक है ना। चलिए शुरू करते हैं कहानी को, ठीक है ना। तो दोस्तों <clears throat> ये कहानी है, कहानी है जुम्मन शेख और अलगू चौधरी। ये कहानी बेसिकली तो जुम्मन शेख नाम का एक व्यक्ति है जिसकी मौसी की कहानी है, उसकी मौसी की कहानी है। तो यहाँ इस कहानी में जुम्मन शेख और अलगू चौधरी ये विशेष नायक होते हैं, या कहें कि विशेष पात्र होते हैं इस कहानी के। दोनों ही आपस में मित्र होते हैं, उन दोनों के विचार मेल खाते हैं, मेल खाते हैं। उनकी मित्रता जो है लेन देन में साझेदारी की भी रहती है। अपने जीवन में अपने एक ही क्षेत्र के रहने वाले, आस पड़ोस के रहने वाले हैं और दोनों में काफी मित्रता रहती है। मित्रता के साथ ही साथ में उनके जीवन में जो भी समस्या आती है उसमें भी वो जो है लेन देन के लिए एक दूसरे से साझेदारी करते रहते हैं। उन दोनों में परस्पर विश्वास था। जुम्मन शेख हज करने गया, जुम्मन शेख हज करने जाता है, अपने घर की देखरेख उसने अलगू पर, अलगू पर छोड़ रखी थी। इसी प्रकार से जब कभी अलगू चौधरी को घर छोड़कर कहीं जाना होता था तो वो भी अपने घर की देखरेख जो है जुम्मन के हवाले करके जाता था। इस प्रकार की उनकी मित्रता जो है काफी गाढ़ी मित्रता हुआ करती थी। जुम्मन के पिता, जुम्मन के पिता जिनका नाम था जुमराती, ये शिक्षक थे और जुम्मन और अलगू चौधरी दोनों ही इनके शिष्य थे, दोनों ही इनके शिष्य थे। जुम्मन का नाम, जुम्मन का जो जुम्मन को दोस्तों समाज में इसलिए मान दिया जाता था क्योंकि वो एक शिक्षक के पुत्र थे, तो वहीं अलगू चौधरी को सम्मान दिया जाता था धन के कारण, क्योंकि वो एक धनी व्यक्ति हुआ करता था। कहानी आगे बढ़ती है। एक बार की घटना है कि दोनों की मित्रता टूटने लगी, दोनों की मित्रता टूटने लगी या टूटने जैसी परिस्थितियां बन चुकी थी कहानी के अंदर। इसका कारण था, उसका कारण था जुम्मन की बूढ़ी खाला, खाला अर्थात की मौसी। ऐसा क्या कारण रहा था? तो जुम्मन की बूढ़ी खाला ने Panchayat बुलाई। उसकी संपत्ति जुम्मन को मिलने के बाद उसकी सेवा ठीक से नहीं हो रही थी। एक्चुअल में कहानी कुछ ऐसी थी कि जुम्मन की खाला के आस पड़ोस के और कोई रिश्तेदार नहीं थे सिवाय जुम्मन के। तो उन आ, उसकी खाला ने जो है जुम्मन को अपनी जो प्रॉपर्टी थी, जो जमीन जायदाद थी, वो जुम्मन को देने का फैसला किया। उसके बदले में जुम्मन ने वादा किया था अपनी खाला से अर्थात कि अपनी मौसी से कि वह तय उम्र उसकी देखरेख करेगा।
लेकिन जब उसकी खाला अर्थात कि उसकी मौसी को या उसकी देखरेख में जब कमी महसूस होने लगी तो इसलिए उसने Panchayat बुलाने का फैसला किया। किसने? उसकी बूढ़ी खाला ने Panchayat बुलाने का फैसला किया। जुम्मन की बीवी कमीरन करीमत करीमन, माफ कीजिएगा, करीमन तीखा बोलती थी, अर्थात ये कि जुम्मन की जो बीवी थी करीमन, उनका व्यवहार भी उसकी खाला को लेकर के सही नहीं था, उचित नहीं था। जुम्मन शेख भी धीरे धीरे निष्ठुर होने लगा। जैसे ही संपत्ति की रजिस्ट्री उसके नाम हुई, वैसे वैसे जो है जुम्मन का व्यवहार भी अपनी खाला के प्रति अब बदलने लगा था। अब बेचारी खाला जान को प्राय नित्य ही ऐसी बातें सुननी पड़ती थी। दूसरी तरफ जुम्मन के अपने तर्क थे। जुम्मन का भी कहना था कि बुढ़िया ना जाने कब तक जिएगी, दो तीन बीघे सर क्या कर दिए, सर क्या दे दिया, मानो मोल ले लिया। कहने का इसका अर्थ है कि जुम्मन भी जो है कुछ ताने दिया करते थे, ताने दिया करते थे अपनी मौसी को अर्थात अपनी खाला को, और कहा करते थे तानों में कि पता नहीं बुढ़िया कब तक जिएगी, इसने दो तीन बीघा जमीन मुझे क्या दे दी, ऐसा लगता है जैसे इसने मुझे खरीद लिया हो। बघारी दाल के बिना रोटियां नहीं उतरती, अर्थात ये कि सब्जी के बिना, अच्छी सब्जी के बिना इसके गले के नीचे रोटी नहीं उतरती, रोटी नहीं खाती, भोजन नहीं करती। जितना रुपया इसके पेट में झोंक चुके उतने से तो अब तक पूरा गांव मोल ले लेते, अर्थात कि जितना पैसा इस पर खर्च कर चुका हूं उतने पैसे में तो मैं अब तक गांव को खरीद लेता। तो ऐसे ही कुछ ताने सुनने के कारण इसकी खाला अब मजबूर हो चुकी थी Panchayat बुलाने पर, उसे अब न्याय चाहिए था। इसके लिए वो कई गांवों में भटकती है, गांव-गांव भटकती है और थक हार करके अंत में सोचती है कि अब आखिर किसका सहारा लिया जाना चाहिए। तब उसे एकाएक याद आता है कि क्यों ना अब गांव की Panchayat को ही बुलाया जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि कोर्ट कचहरी की इतनी उम्र नहीं है और इतनी हिम्मत भी नहीं है कि वो कोर्ट कचहरी कर पाए, इसलिए उसने गांव की Panchayat बुलाने का फैसला लिया। और जिस Panchayat को बुलाया जाना था उस Panchayat के पंच में अलगू चौधरी शामिल था। कौन? अलगू चौधरी, जो कि जो कि अलगू चौधरी जो कि जुम्मन जुम्मन का मित्र था, जुम्मन शेख का मित्र था, है ना। तो अलगू को यहां पंच बनाया गया, इस Panchayat में अलगू को पंच बनाया गया। बूढ़ी खाला ने कहा, Panchayat में कहा कि बेटा क्या बिगाड़ के डर से ईमान की बात ना कहोगे? बिगाड़ के डर से ईमान की बात नहीं कहोगे? खाला ने पूछा। किससे? अलगू से पूछा। अलगू उधेड़बुन में फंस गए, अर्थात कि झंझट में, या कहें कि उसकी बातों में वो फंस जाता है। हमारे सोए हुए धर्म ज्ञान, हमारे सोए हुए अर्थात कि हमारे सोते रहने पर धर्म और ज्ञान की संपत्ति लुट जाए तो उसे खबर नहीं होती। अर्थात कि ये कि अगर हमारे घर से कोई चुपचाप चोरी करके ले जाए तो हमें खबर नहीं हो, लेकिन अगर ललकार करके कोई हमसे कुछ कहे तो व्यक्ति सचेत हो जाता है, फिर उससे कोई नहीं कह सकता। अर्थात ये कि जब उसकी खाला ने अलगू को कहा कि क्या बेटा बिगाड़ के डर से ईमान की बात ना कहोगे, और ये बात उसने काफी चिल्ला करके कही, काफी चिल्ला करके कही, जिसे पूरी Panchayat सुन रही थी। तो इसके बाद में पंचों ने भी अलगू को कुछ भी कहने के लिए नहीं कहा, क्योंकि सबने उनकी बात सुनी थी और सारी Panchayat को उम्मीद थी कि अब अलगू बिना कुछ बोले ही, मतलब बिना किसी के कुछ कहे भी वो जो है अपना पक्ष रखेगा। यहां पर अलगू चौधरी जो कि Panchayat का पंच थे, वो सोच में पड़े हुए थे कि ये आखिर तथ्य क्या है, कौन सा तथ्य, क्या बिगाड़ के डर से ईमान की बात ना कहोगे, तो ये बिगाड़ की बात एक्चुअल में क्या है, इसी विचार में ये खोए हुए थे। बूढ़ी काला Panchayat से कहती है कि जो ये बिगाड़ हुआ है ये इस कारण हुआ है कि ये अर्थात कि अलगू न तो मुझे पेट भर रोटी देता है और ना तन ढकने के लिए ठीक से कपड़ा देता है, अब मैं बची हूं सिर्फ बेबस बेवा। कचहरी दरबार नहीं कर सकती, अर्थात कि उम्र इतनी हो चुकी है, लाचार हूं, बेवा हूं, कचहरी दरबार के चक्कर नहीं लगा सकती, तुम्हारे सिवा किसको अपना दुख सुनाऊं। अब अर्थात मेरे पास में अब और कोई ऑप्शन नहीं है जिसको कि मैं अपना दुखड़ा सुना पाऊं। तुम लोग जो राह निकालोगे उसी पर मैं चलूंगी, अर्थात कि जो तुम कहोगे, अर्थात कि पंच का जो निर्णय होगा वही मेरे लिए न्याय होगा, ये बात कहती है। इतना कहकर के उसकी खाला जो है चुप हो जाती है। अलगू चौधरी चूंकि पंच थे, उन्होंने हिब्बानामा, अब उन्होंने जो है निर्णय लिया और निर्णय लेते हुए किसने, अलगू चौधरी ने निर्णय लिया और निर्णय लेते हुए उन्होंने हिब्बानामा रद्द करने का फैसला दिया। हिब्बानामा का अर्थ होता है दोस्तों जो कि मुख के द्वारा अर्थात कि बातचीत के द्वारा जो एग्रीमेंट होता है, है ना, एग्रीमेंट जो होता है ना, बातचीत के द्वारा ही एग्रीमेंट कर लिया जाता है संपत्ति को लेने देने के लिए, उसे हम हिब्बानामा के नाम से जानते हैं, हिब्बानामा कहते हैं। तो हिब्बानामा जो उसकी मौसी अर्थात उसकी खाला और जुम्मन के बीच में हुआ था, उसे रद्द करने का फैसला किया जाता है Panchayat के द्वारा। और खाला की जो मिल्कियत थी, मिल्कियत अर्थात की प्रॉपर्टी है ना, जो प्रॉपर्टी जुम्मन को दी गई थी उसको वापस करने का फैसला दिया जाता है।
तो Panchayat ने क्या किया, हिब्बानामा को रद्द करते हुए खाला की वसीयत को अर्थात की प्रॉपर्टी को वापस खाला को देने का फैसला ये Panchayat सुनाती है। फैसले को सुनकर जुम्मन शेख सन्नाटे में आ जाता है, अर्थात कि जुम्मन को एक बड़ा सा धक्का लगता है क्योंकि उसको उम्मीद नहीं थी, क्योंकि पंच जो है, पंच जो था वो उसका मित्र ही था। तो मित्र से ऐसी उम्मीद नहीं थी कि ये मेरे विपक्ष में, मेरे विरोध में कोई भी जो है निर्णय लेगा। लेकिन यहाँ पर न्याय के पक्ष पर बैठे हुए अलगू चौधरी ने न्याय का पक्ष लेते हुए जो सही निर्णय उनको लगा वही उन्होंने सुनाया था। ये कहानी तो यहाँ खत्म हो जाती है, लेकिन अब ऐसा ही एक मौका, एक मौका जो है अब जुम्मन को भी मिलता है। अब कहानी आगे बढ़ती है और कहानी में अब जो पंच होगा वो जुम्मन शेख होगा और फरियादी जो होगा वो अलगू चौधरी होगा। तो अब जाहिर सी बात है कि यहां पर हमें लगता है कि अब अलगू शेख अपना बदला जुम्मन शेख से जरूर लेगा, है ना। तो आइए कहानी को पढ़ के ही समझते हैं क्या वो अपना बदला लेता है या फिर वो भी न्याय की ओर ही झुक जाता है। चलिए शुरू करते हैं इस कहानी का दूसरा पक्ष। ये कहानी का, ये कहानी का दूसरा पक्ष है। शीघ्र ही एक दूसरी घटना होती है जिसमें जुम्मन शेख को एक मौका मिलता है और वो पंच बनता है। अलगू चौधरी और समझू साहू दो व्यक्ति होते हैं। अलगू चौधरी से आप परिचित हैं, समझू साहू एक और पात्र आता है इस कहानी में, है ना। तो अलगू चौधरी, अलगू चौधरी और समझू साहू के विवाद में अब यहां पर जुम्मन शेख यहां पर पंच बनते हैं। बटेसर मेले से अलगू चौधरी ने एक बेल, एक बड़े मजबूत बेल खरीदे थे। कहानी क्या है, मामला क्या है कि अलगू चौधरी ने जो है एक मेले से, जो कि बटेसर का मेला था, वहां से दो बेल खरीदे, उनमें से एक बेल मर जाता है। तो ऐसे में अलगू सोचता है कि इस एक बेल का मैं क्या करूंगा, तो उसने उसे समझू साहू को देने का फैसला किया, या कहें कि समझू साहू को बेच दिया। लेकिन अभी तक समझू साहू से अलगू चौधरी को पैसे नहीं मिले थे उस बेल के। समझू साहू उसे उस बेल से बेगारी लेता था, खूब पिटाई भी करता था, चारा खाने को मतलब पेट भर चारा भी नहीं देता था। तो ऐसे में बेल काफी कमजोर हो गया और वो एक दिन चलते हुए सड़क पर ही बैलगाड़ी के साथ ही सड़क पर, सड़क पर गिर पड़ा। गाड़ी में जुता हुआ था बैल और सड़क पर वो बैल गिर गया, जिस कारण से, जिस कारण से साहू को रात उसी रास्ते पर अर्थात कि उसी सड़क पर रात काटनी पड़ी। लेकिन उसी रात में एक घटना होती है कि उसकी पलक झपक जाती है, अर्थात कि नींद लग जाती है थोड़ी देर के लिए, और थोड़ी देर की नींद लगने में ही उसकी आटी से रुपए निकाल लिए जाते हैं, चोरी हो जाती है। और सिर्फ रुपए ही नहीं बल्कि कनस्तर तेल, कनस्तर तेल अर्थात कि कनस्तर का मतलब होता है दोस्तों गोल डिब्बे, गोल डिब्बों में तेल भरा हुआ था, वो तेल के डिब्बे भी गायब हो जाते हैं।
तो ये घटना होती है। तो ऐसे में साहू की पत्नी, जिसे यहाँ पर सहु आयन के नाम से दर्शाया गया है, सहु आयन है ना, सहु आयन जो है अब अलगू चौधरी को कोसती है और कहती है कि ना निगोड़ा ऐसा कुलक्षणी बेल देता और ना जन्म भर की कमाई लुटती। तो ये ताना किसका था और किसके लिए था दोस्तों? सहु आइन का ताना था, जो कि अलगू चौधरी के लिए ये ताना दिया गया था। इसको लेकर के भी अब विवाद जो है Panchayat पर आ जाता है, Panchayat तक आ जाता है। अब अलगू चौधरी के बेल का दाम समझू साहू देने से इनकार कर देता है। गांव Panchayat भेटती है, गांव में Panchayat भेटती है इस मामले को सुलझाने के लिए, और इस बार दृश्य बदल जाता है। अलगू चौधरी अब पंच नहीं होगा, बल्कि बल्कि जुम्मन शेख अब पंच होगा। अलगू वादी है इस मामले में और जुम्मन क्या है दोस्तों? पंच है। तो जुम्मन शेख के मन में जिम्मेवारी का भाव पैदा होता है। जैसे ही जुम्मन शेख न्याय की उस कुर्सी पर, पंच की उस कुर्सी पर बैठता है, तो वैसे ही जुम्मन शेख के मन में अब जिम्मेदारी का भाव पैदा होता है। वे बदला लेने की भावना को मिटा देता है। जुम्मन सोचता है, मैं इस वक्त न्याय और धर्म के सर्वोच्च आसन पर बैठा हूं, मेरे मुख से इस समय जो कुछ भी निकलेगा वह देववाणी होगा, वह देववाणी के समान होगा और देववाणी मेरे मनोविकारों का कदापि समावेश ना होना चाहिए और उस देववाणी में मेरे खुद के विचार नहीं होना चाहिए, मेरी भावनाएं जो कि बदला लेने की भावनाएं थी वो नहीं होना चाहिए। मुझे सत्य से जो भर भी, मतलब जरा सा भी टलना नहीं है, है ना, सत्य से बिल्कुल भी टलना नहीं है, जो सत्य है उसी पर फैसला देना है। तो जुम्मन ने ऐसा सोच करके फिर फैसला सुनाया। जुम्मन ने फैसला सुनाया और कहा कि समझू साहू को उचित है कि बेल का पूरा दाम दे। उसने अर्थात ये कि उसने समझू साहू को कहा कि आपको बेल का पूरा दाम अर्थात पूरे पैसे जो है अलगू चौधरी को देने होंगे, क्योंकि यहां पर अलगू चौधरी का कोई दोष नहीं है, समझे, अलगू चौधरी का कोई दोष नहीं है। और इस फैसले से, इस फैसले में भी जो भी वहां पर आए थे किसी को भी ये यकीन नहीं था, किसी को विश्वास नहीं था कि जुम्मन के द्वारा ऐसा फैसला लिया जाएगा, अर्थात कि अलगू के पक्ष में फैसला लिया जाएगा। लेकिन यहां पर भी अपेक्षा से उल्टा हुआ। जुम्मन ने न्याय के पक्ष में फैसला दिया और इसी कारण से जो भी Panchayat में आए थे सभी बहुत प्रसन्न हुए और पंच परमेश्वर की जय के नारे लगाए, पंच परमेश्वर की जय के नारे लगाए। थोड़ी देर बाद जुम्मन अलगू के पास आता है।
और अलगू को गले लगाकर रोने लगता है, कहता है कि भैया जब तुमने मेरी Panchayat की थी तब से मैं तुम्हारा प्राणघातक शत्रु बन गया था, प्राणघातक शत्रु बन गया था, पर आज मुझे पता चला, ज्ञात हुआ कि पंच के पद पर बैठकर ना कोई किसी का दोस्त होता है और ना ही कोई किसी का दुश्मन होता है। न्याय के सिवा उसे कुछ नहीं सूझता, कुछ और समझ नहीं आता। आज मुझे विश्वास हो गया है कि पंच की जुबान से खुदा बोलता है, पंच की जुबान से खुदा बोलता है। अलगू रोने लगा, आंख से निकले इस पानी से दोनों के दिलों का मेल धुल गया और मित्रता की मुरझाई हुई जो लता थी वो फिर से हरी भरी हो गई। प्रेमचंद की ये कहानी न्याय की भावना का संचार करती है, अर्थात कि न्याय के आड़े ना कोई रिश्ता आता है, ना कोई दोस्ती आती है और ना ही कोई शत्रुता आती है। और ऐसी ही कहानी दोस्तों वर्तमान हमारे न्यायालयों की हुआ करती है, क्योंकि आज यही प्राण प्रतिष्ठा जो होती है दोस्तों, ये प्रतिष्ठा आज भी आप न्यायालय में देख सकते हैं। न्यायालय के जो भी न्यायाधीश होते हैं, जो सम्मानीय न्यायाधीश होते हैं, उनके द्वारा बिना किसी प्रकार के रिश्ते, दोस्ती या शत्रुता को देखे बिना ही जो है न्याय के पक्ष में फैसले सुनाना ही उनकी प्रमुख जिम्मेदारी होती है। क्लियर है? आइए, तो इस प्रकार से दोस्तों ये छोटा सा एक सारांश था आपकी इस कहानी का, इस कहानी का। और अब हम बात करेंगे महत्वपूर्ण व्याख्या की। इसमें से दो ऐसे पक्ष उठाए हैं जिनके माध्यम से आप इसकी व्याख्या करना सीखेंगे। हालांकि दो जो पक्ष मैंने लिए हैं वो इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आने की उनकी संभावना है, लेकिन इन दोनों बिंदुओं के माध्यम से जो है आप इतनी समझ को डेवलप कर लेंगे कि पूरी कहानी में से चाहे कहीं कोई सा भी बिंदु अर्थात कि कोई सी भी लाइन या कोई सा भी तथ्य उठा करके आपसे उसकी व्याख्या करने को कहेंगे तो आप उसकी व्याख्या आसानी से कर पाएंगे। अब चूंकि पूरी कहानी के हर एक बिंदु हर एक तथ्य को तो ले नहीं सकते थे, तो उसमें से मैंने कुछ दो तथ्य लिए हैं, दो पर मैं व्याख्या करना बताऊंगा आपको, और उसी प्रकार से आपको व्याख्या आने वाले में करनी है, आने वाले किसी भी तथ्य में करनी है जो एग्जाम में आपके आ सकते हैं। चलिए, एक लाइन ली है मैंने, इसमें कहा गया था कि कई दिन तक खाला हाथ में लकड़ी लिए आसपास के गांवों में दौड़ती रही। हालांकि ये सारांश में देखने को नहीं मिला, लेकिन ये कहानी का ही एक बिंदु है, कहानी का ही एक जो है हिस्सा है, है ना। तो कई दिन तक खाला हाथ में लकड़ी लिए, हाथ में लकड़ी लिए तो टेका जो होता है, आसपास के गांवों में दौड़ती रही, मतलब गांवों के चक्कर लगाती रही। कमर झुककर कमान हो गई, कमर झुककर के कमान हो चुकी थी, एक एक पग चलना दूभर था क्योंकि उम्र काफी हो चुकी थी, मगर बात आ पड़ी थी। तो ये एक लाइन है दोस्तों, इसकी व्याख्या करनी है, तो समझाना है आपको कि इसमें एक्चुअल में क्या कहा गया है, संदर्भ प्रसंग के साथ में इसकी व्याख्या करनी है। तो यहां पर कुछ शब्द है जैसे कि खाला जिसको मौसी कहा जाता है, है ना, आसपास अर्थात के समीप, और कमान मतलब कि धनुष की तरह उनकी कमर हो चुकी थी, झुक चुकी थी पूरी तरह से।
चलिए सबसे पहले बात करते हैं संदर्भ की। तो संदर्भ में दोस्तों क्या लिखते हैं, ये तो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, आपको अब तक तो अच्छे से पता होगा। संदर्भ में हमें इसका स्रोत बताना होता है, स्रोत बताना होता है कि ये जो लाइन ली गई है ना, ये कहां से ली गई है। तो दोस्तों ये हमारी पाठ्य पुस्तक जो हिंदी गद्य साहित्य है वहां से ली गई है। कहां से? हिंदी गद्य साहित्य से इस लाइन को लिया गया है, ठीक है ना, इस लाइन को लिया गया है जो कि पंच परमेश्वर, पंच परमेश्वर अध्याय को क्या है, अध्याय का नाम क्या है, पंच परमेश्वर, है ना। तो अध्याय पंच परमेश्वर से हिंदी गद्य साहित्य से इस पंक्ति को लिया गया है, जिसके लेखक कौन है दोस्तों, मुंशी प्रेमचंद। कौन है? मुंशी प्रेमचंद। बस ये तीन बातें आपको याद रखनी है। और इस कहानी में, इस कहानी में चाहे किसी भी पंक्ति की आपसे व्याख्या करने को कहे, संदर्भ बिल्कुल यथावत ये का यही रहने वाला है, संदर्भ में कोई परिवर्तन नहीं होगा, ठीक है ना। इस कहानी की किसी भी पंक्ति की व्याख्या करने को आ जाए एग्जाम में तो संदर्भ आपका यही रहने वाला है। क्लियर? अब प्रसंग की बात करते हैं दोस्तों, तो प्रसंग में क्या कहा जाता है? प्रसंग में इन जो पंक्तियां, जो लाइन लिखी गई है, इस लाइन का सार बताना होता है आपको, है ना, कि ये पंक्तियां, ये जो लाइन है ये किस पर लिखी गई है। तो एक्चुअल में ये जो जुम्मन शेख की जो मौसी अर्थात खाला है उनकी बेबसी पर लिखी गई है, क्योंकि प्रत्येक लाइन में क्या लिखा गया है, कई दिन तक खाला हाथ में लकड़ी लिए आसपास के गांवों में दौड़ती रही, है ना। हाथ में लकड़ी मतलब लकड़ी का टेका लिए आसपास के गांवों में दौड़ती रही, मतलब इतनी उम्र होने के बावजूद वो इतना संघर्ष कर रही है न्याय पाने के लिए। कमर झुक चुकी थी उनकी, एक एक पग चलना उनके लिए बहुत मुश्किल हो चुका था, लेकिन चूंकि अब बात आन पड़ी थी, अब वो मौका आ पड़ा था कि अब उनको न्याय चाहिए था, अन्यथा वो भूखे मर जाती। तो उनकी बेबसी पर यह पूरी कहानी है। तो प्रस्तुत पंक्तियों में लेखक जो है जुम्मन शेख की मौसी की बेबसी का उल्लेख करते हैं। क्लियर है यहां तक का? अब आ जाए हैं अब व्याख्या पर, और व्याख्या तो आप लोगों के लिए बहुत आसान रहती है, है ना। अगर आपने कहानी और कहानी के सारांश को अगर अच्छे से पढ़ा है तो आप इसकी व्याख्या बिना पढ़े कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। तो जुम्मन शेख की मौसी जुम्मन से तंग आ चुकी थी, उसने जुम्मन शेख के व्यवहार के प्रति अपनी शिकायत करने की ठान ली। इसके लिए वह कई दिन तक अपने हाथ में लाठी लिए समीप के मतलब अपने आसपास के गांवों में चक्कर लगाती रही। इस तरह ये अपनी झुकी हुई कमर को लिए परेशान हो रही थी। इस तरह की अवस्था को प्राप्त मौसी जो है, इस तरह की अवस्था में भी मौसी के लिए एक एक कदम चलना बहुत ज्यादा कठिन हो चुका था। फिर भी उसने ये एक अहम बात बन गई थी, इसलिए वह अब सोचे पड़ चुकी थी कि आखिर वो किसके पास जाए, अब किससे न्याय मांगे। तो दोस्तों यहां पर जो आपको नंबर मिलते हैं ना, व्याख्या में भी पता क्या मेन चीज क्या चेक की जाती है, व्याख्या में देखा जाता है कि पंक्ति कितना अपना भाव व्यक्त कर रही है और आपने व्याख्या में लिखा कितना है, है ना। जितना पंक्तियों में दिया गया है व्याख्या सिर्फ उसी की करनी है, उसके आगे नहीं बढ़ना है। कम होगा तो चलेगा, आगे नहीं बढ़ना है, है ना। तो इस पंक्तियों की प्रत्येक जो शब्द है, प्रत्येक शब्द का यहां पर आपको अर्थ अर्थात उसकी व्याख्या करते हुए आगे बढ़ना है। क्लियर है? तो ये इसकी व्याख्या हो जाएगी। अगला एक और पंक्ति है, एक लाइन और ली है मैंने, तो उसी के माध्यम से आप और अच्छे से बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। एक पंक्ति और है, उसमें कहा जाता है बेटा खुदा से डरो। क्या कहा? खाला ने कहा कि बेटा खुदा से डरो, पंच ना किसी के दोस्त होते हैं ना किसी के दुश्मन, वो तुम्हारा किसी पर विश्वास ना हो तो जाने दो। ये लाइन भी कहानी की एक लाइन है, ये पंक्ति जो है ये भी कहानी की ही एक पंक्ति है कि बेटा खुदा से डरो, पंच ना किसी के दोस्त होते हैं और ना किसी के दुश्मन होते हैं, तो तुम्हारा इन सब पर विश्वास ना हो तो फिर जाने दो। ठीक है ना। इसमें भी कुछ शब्द हालांकि जरूर आवश्यकता नहीं है। संदर्भ पूर्ववत रहेगा, जो पुराने व्याख्या में हमने देखा था संदर्भ, वही संदर्भ रहने वाला है। प्रसंग की अगर बात करें तो यहां पर, यहां पर जब खाला बोलती है कि बेटा खुदा से डरो, पंच किसी के दोस्त या दुश्मन नहीं होते, तो ये एक्चुअल में उस मौसी की आत्मा की पुकार थी। और यहां पर लेखक ने भी, कहानीकार ने भी जो है, कहानीकार ने भी मौसी अर्थात की खाला की आत्मा की पुकार को चित्रित करने का प्रयास किया है। यही आपका प्रसंग हो जाएगा, है ना। व्याख्या में जुम्मन शेख की मौसी ने जब उसने जब उस उससे पंचों का नाम पूछा तो जुम्मन शेख की मौसी ने जुम्मन से पंचों का नाम पूछा कि पंच कौन कौन है। तब जुम्मन शेख ने बड़े ही गुस्से में, बड़े ही गुस्से में, बड़े ही गुस्से में जो है क्रोधित होकर कहा कि वह उसका मुंह ना खुलवाए, वे जिसे चाहे उसे पंच बनाए। क्योंकि यहां पर एक डाउट था ना, यहां पर सभी को डाउट था कि जुम्मन शेख जो है अलगू चौधरी का क्या है, एक परम मित्र है, और अलगू चौधरी चूंकि यहां पर पंच है, इसलिए वो गुस्से में क्रोधित होकर के कहता है कि जिसे चाहे आप पंच बना लो, है ना। ये सुनकर उसकी मौसी ने कहा, उसको शिक्षा देते हुए कहा, उसको शिक्षा देते हुए कहा कि वह खुदा का ध्यान रखकर अपनी गलतियों से डरने की कोशिश करे। उसने, उसने यह भी शिक्षा दी कि पंच किसी का पक्ष या किसी का विरोध नहीं करते। यहां यह दूसरी बात अवश्य है कि भले भले वह किसी पर विश्वास करे या ना करे, यह उसकी अपनी बात है, है ना। मतलब पंच को किसी पर विश्वास हो या ना हो, यह उसकी दूसरी बात है, लेकिन, लेकिन जो न्यायकर्ता होते हैं, जो पंच होते हैं, वो किसी के दुश्मन या किसी के दोस्त नहीं होते। तो ये छोटी सी इतनी सी व्याख्या, एक लाइन की छोटी सी व्याख्या, क्लियर है। चलिए अब हम बात करेंगे अगले बिंदु में प्रेमचंद जी के परिचय पर। एक छोटा सा परिचय यहां पर देखने का प्रयास करेंगे और हमेशा एग्जाम में आपको ये परिचय देखने को मिलता ही मिलता है, परिचय देखने को मिलता ही मिलता है, ठीक है ना।
ठीक है, सबसे पहले देखते हैं व्याख्या की बात करते हैं। व्याख्या अर्थात कि जो भी इनके आवश्यक तथ्य लिखने होते हैं, जो प्रारंभिक परिचय होता है, है ना, जिसे आप जीवन परिचय का नाम भी दे सकते हैं। प्रेमचंद के जन्म और मृत्यु की बात करें तो इनका जन्म 31 जुलाई 1880 को हुआ था। कहां पर हुआ था? तो वाराणसी के लमही ग्राम में हुआ था। ठीक है, वाराणसी के लमही ग्राम में हुआ था और इनकी मृत्यु जो है 1936 में वाराणसी में ही हो जाती है। उन्होंने जीवन के अभावों और संकटों से निरंतर जूझते हुए अपने सृजनात्मक व्यक्तित्व का निर्माण किया और अपने देश और दुनिया के मनुष्यों की मुक्ति के लिए अपना तन मन धन सब कुछ न्योछावर कर दिया, अर्थात कि होम कर दिया, है ना। ये इनके पक्ष में इनके जो है व्यक्तित्व के लिए चंद लाइनें थी। उन्होंने जीवन के अभाव और संकटों का सामना करते हुए भी उन्होंने अपने एक सृजनात्मक एक महान व्यक्तित्व का निर्माण किया और अपने अपना तन मन धन सब कुछ जो है समाज सेवा के लिए, देश के जो व्यक्ति थे उनके देश या विश्व के जो व्यक्ति थे उनकी मुक्ति के लिए उन्होंने पूरी तरह से अपने आप को झोंक दिया था। उन्होंने अपना सब कुछ उस पर न्योछावर कर दिया सभी लोगों की मुक्ति के लिए, अपने जीवन मूल्यों की रक्षा करने के लिए जीवन भर संघर्ष करने वाले इस अमर रचनाकार ने अपने उपन्यासों और कहानियों के जरिए एक सुखी समृद्ध समाज के उद्देश्य से ही अपने जीवन और साहित्य दोनों में एक योद्धा की भूमिका निभाई। क्या कहा गया है कि अपने द्वारा लिखित उपन्यास और कहानियों के जरिए वो एक सुखी और समृद्ध समाज की रचना करना चाहते थे और इसी उद्देश्य से उन्होंने अपने जीवन और साहित्य दोनों ही क्षेत्रों में एक महान योद्धा की भूमिका निभाई, जिसकी उपलब्धि के रूप में उन्होंने बड़े ही महान उपन्यास जिनका नाम है निर्मला सेवा सदन, गबन, रंगभूमि, कर्मभूमि और गोदान, वहीं अपूर्ण मंगल सूत्र, ऐसे उपन्यास लिखे। अगर इनमें से आपने एक भी उपन्यास कभी पढ़ा हो गलती से तो आपको स्वयं पता होगा कि कितने गहन उपन्यास है ये और आपको पढ़ना चाहिए। बहुत बड़ी सीख इन उपन्यासों से मिलती है दोस्तों ना। बहुत ही विस्तार में और बहुत ही मार्मिक दर्शन इसमें देखने को मिलता है आपको इन उपन्यासों में, है ना। तत्कालिक समाज की तत्कालिक समाज की जो परिस्थितियां हुआ करती थी उन परिस्थितियों का बड़ा ही मार्मिक चित्रण किया गया है इन उपन्यासों में। प्रेमचंद ने एक कहानी के रूप में लगभग 300 से ज्यादा कहानियां लिखी है। इनमें जीवन के हर क्षेत्र में या हर वर्ग के पात्रों के जीवन की स्थितियों का बहुत ही मार्मिक चित्रण इन्होंने किया है। इन सभी 300 कहानियां, 300 से ज्यादा कहानियों जो इन्होंने कहानियां लिखी है, ये जीवन के प्रत्येक क्षेत्र पर लिखी है और जीवन प्रत्येक वर्ग के जीवन की स्थितियों के बारे में इन्होंने लिखा है।
है ना। प्रत्येक वर्ग की प्रत्येक स्थिति के बारे में इन्होंने चित्रण किया है इस कहानी, इन कहानियों में। इनकी कहानी के केंद्र में हमेशा से ही जो शोषित, पीड़ित या प्रताड़ित या उपेक्षित मनुष्य थे वो उनके कहानियों के केंद्र में हुआ करते थे। मतलब ये कि इन्होंने हमेशा से जो भी कहानियां लिखी है ना, उन कहानियों में जो प्रताड़ित लोग थे, जो शोषित वर्ग के लोग थे, उनको केंद्र बनाया अपनी कहानियों का। उनकी कहानी जाति संप्रदाय, जाति संप्रदाय और धार्मिक पाखंड से लेकर के पूंजीवादी सामंत जो हुआ करते थे, इनकी जो हृदयहीनता हुआ करती थी, उस हृदयहीनता के विरुद्ध विद्रोह का शंखनाद किया था। अर्थात ये कि उस समय में, तात्कालिक समय में जो धार्मिक पाखंड से परिपूर्ण लोग थे या जो पूंजीवादी सामंती लोग थे या जाति संप्रदाय के नाम पर जो क्रूरता किया करते थे निम्न वर्ग के साथ में, उनके विरुद्ध, उनकी उस भावना के विरुद्ध, उस क्रूरता के विरुद्ध इन्होंने विद्रोह का शंखनाद किया था, विद्रोह का विद्रोह प्रारंभ किया था अपने उपन्यास और कहानियों के माध्यम से। इनकी रचनाओं की बात करें तो कहानियों के अंतर्गत वैसे मैंने आपको बताया कि 300 से ज्यादा कहानियां हैं, लेकिन उनमें से कुछ प्रमुख कहानियां जो कि ये आपके सामने हैं, जैसे सप्त सरोज, नवविधि, प्रेम पचीसी, प्रेम पूर्णिमा, प्रेम द्वादशी, प्रेम तीर्थ, प्रेम पीयूषी, प्रेम चतुर्थी। आपको सभी याद करने की आवश्यकता नहीं है, जितनी आपको अच्छी लगे ना वो याद कर लीजिए ना, सभी को याद करने की आपको आवश्यकता नहीं है, लेकिन हाँ पढ़ तो सकते हैं ना, पढ़ तो सकते हैं, सिर्फ एक मिनट लगता है पढ़ने में इन कहानियों को। तो अलग अलग नाम से पढ़ के तीन चार बार पढ़ लीजिएगा, उसके बाद में चार पांच जितनी भी आपसे याद रहे उतनी निकाल लीजिएगा, उतनी याद कर लीजिए, दैट्स ऑल हो जाएगा आपका काम, ठीक है ना। कहानी संग्रह में वही उपन्यास की बात करें तो उपन्यास उनके मैं पहले ही बता चुका हूं, जैसे प्रेम प्रतिज्ञा, सेवा सदन, है ना, प्रेम आश्रय, निर्मल निर्मला, रंगभूमि, कायाकल्प, गबन, कर्मभूमि, गोदान, मंगलसूत्र। आप सब छोड़िए, बाकी गोदान कहानी को, गोदान उपन्यास को एक बार पढ़ लीजिए। पढ़ नहीं पा रहे हो ना, नहीं है समय या पुस्तक नहीं है, कोई बात नहीं, यूट्यूब पर ही जो है ना गोदान उपन्यास टाइप कीजिएगा, वहां पर एक Movie मिल जाएगी पूरी। अगर आप Movie देखने के शौकीन हो तो आप जो है इस Movie देख करके आप गोदान उपन्यास को पूरी तरह से अच्छे से चित्रों के माध्यम से, एक Movie के माध्यम से समझ सकते हो, बहुत बेहतर तरीके से समझ सकते हो, ठीक है ना। इसी प्रकार से कुछ नाटक भी इन्होंने लिखे हैं, संग्राम, करबला, प्रेम की वेदी या रूठी रात्रि, ठीक है ना। और इसी प्रकार से कुछ इनके अनुवाद रहे हैं, अनुवाद रहे हैं, कुछ इनके संपादन भी रहे हैं, पत्रिकाएं भी रही है। तो अनुवाद इन्होंने कलम तलवार त्याग और जो है महात्मा शेख, शादी और रामचर्चा, इसके अलावा कुछ अंग्रेजी साहित्य का भी इन्होंने अनुवाद किया है, ठीक है ना। और कुछ इनकी पत्रिकाएं भी रही है, कुछ पत्रिकाएं भी रही है। तो चलिए आइए अब नेक्स्ट पॉइंट में अब हम बात करेंगे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों की। छह मात्र महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर है जो कि लघु प्रकृति के, लघु उत्तरीय प्रकृति के प्रश्न उत्तर है। तो आइए इन पर जो है सटीक रूप से फटाफट चर्चा करते हैं और इसी के साथ सेशन का समापन करेंगे। पहला प्रश्न है, जुम्मन शेख और अलगू चौधरी के संबंध कैसे थे? मैं स्टार्ट करूं उससे पहले बता दूं, आपके मन में विचार उठ रहा होगा सर आपने दीर्घ प्रकृति के प्रश्न क्यों डिस्कस नहीं करवाए? तो मेरे प्यारे दोस्तों, अभी तक जो सेशन चल रहा था ना वो दीर्घ प्रकृति के प्रश्नोत्तर ही थे।
है ना, क्योंकि जो प्रत्येक पक्ष था ना, जो प्रत्येक पॉइंट थे, वो पॉइंट अपने आप में एक प्रश्न है, अपने आप में एक प्रश्न है जो कि दीर्घ प्रकृति का है। ध्यान से पढ़ेंगे आपको समझ आ जाएगा, है ना। जो जो हमने पॉइंट लिए हैं उस पर ही प्रश्न बनेगा। और अब बात करना है लघु त्रि प्रकृति के प्रश्न उत्तरों की। तो पहला प्रश्न है, जुम्मन शेख और अलगू चौधरी के संबंध कैसे थे? अब तक आप बहुत भली बात जान चुके हैं। उनमें एक गाढ़ी मित्रता थी, जीवन के प्रत्येक पक्ष में जो है वो साझेदारी करते थे, है ना, और साझे में ही उनकी खेती हुआ करती थी, लेन देन में भी वो साझा करते थे, एक दूसरे पर उनको अटल विश्वास था, मतलब गाढ़ी मित्रता थी। अगला प्रश्न है, पंच परमेश्वर की कहानी का उद्देश्य क्या है? तो इस कहानी का उद्देश्य जो है, कहानी का उद्देश्य न्याय के सामने मित्रता, भाईचारा या किसी तरह का संबंध आड़े नहीं आना चाहिए। न्याय करते समय हमेशा निष्पक्ष होकर के न्याय करना चाहिए, ठीक है ना, जैसा कि अलगू चौधरी ने और जुम्मन शेख ने किया था। भले ही एक पक्ष न्याय करने वाले का मित्र क्यों ना हो, उसे केवल सही बात को सही और गलत बात को गलत ध्यान में रख करके न्याय करना चाहिए। दैट्स ऑल, यही इसका, इस कहानी का उद्देश्य था। अगला नेक्स्ट प्रश्न है, जुम्मन शेख का व्यवहार खाला जान के साथ क्यों बदल गया था? जुम्मन शेख का व्यवहार क्यों बदला था? जायदाद की रजिस्ट्री होते ही जुम्मन ने खाला की देखभाल और परवाह करना छोड़ दिया। इससे जुम्मन के स्वार्थी और धूर्त स्वभाव का होने का जो है हमें पता चलता है, परिचय मिलता है। क्लियर। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर चार है, जुम्मन कौन था? तो जुम्मन शेख की एक बूढ़ी खाला थी, जिसे है ना, बूढ़ी खाला थी, उसके पास कुछ थोड़ी सी मिल्कियत थी, अर्थात की प्रॉपर्टी थी, कुछ जमीन थी, परंतु उसके निकट संबंधियों में कोई नहीं था जुम्मन के अलावा। तो जुम्मन ने लंबे चौड़े वादे करके वो जमीन जो है, जो मिल्कियत थी, वो अपने नाम लिखवा ली थी। वो जब तक दान पत्र की रजिस्ट्री नहीं हुई तब तक खाला जान का खूब आदर सत्कार उसने किया, और जैसे ही उसकी दान पत्र की अर्थात की उस मिल्कियत की रजिस्ट्री हो चुकी, वैसे ही उसका व्यवहार, उसकी पत्नी का व्यवहार अब बदलने लगा था। अगला प्रश्न है, पंच परमेश्वर पाठ के द्वारा प्रेमचंद जी हमें क्या संदेश देना चाहते हैं? इस कहानी का, कहानी के पीछे संदेश क्या है, क्या संदेश हमें दिए, देना चाहते हैं ये? तो फैसला बिना भेदभाव वाला न्यायप्रिय होना चाहिए। नौटंकी पंच परमेश्वर में पंच परमेश्वर से यही संदेश दिया गया है। नौटंकी अर्थात मैं बताने वाला हूं एक्चुअल में, देखिए, मुंशी प्रेमचंद की कालजयी कहानी पंच परमेश्वर को एक स्वर्ग, स्वर्ग रंग मंडल संस्था है, क्या नाम से है? स्वर्ग रंगमंडल संस्था के नाम से एक संस्था है, जिसने नौटंकी के जरिए, नौटंकी के जरिए रंगमंच पर खूब, मतलब कि बहुत ही खूबसूरती से, बहुत ही खूबसूरती से इस कहानी को जो है दर्शाया था। किसने? स्वर्ग रंगमंडल रंगमंडल संस्था। तो ये वस्तुनिष्ठ प्रश्न भी अपने आप में वस्तुनिष्ठ प्रश्न भी है। स्वर्ग कहें कि पंच परमेश्वर पाठ को या कहानी को रंगमंच पर किसने दर्शाया था? तो यहाँ पर उसका ऑप्शन होगा रंगमंडल, स्वर्ग रंगमंडल संस्था ने, ठीक है ना, एक नौटंकी के माध्यम से इसको दर्शाया था जो काफी लोकप्रिय हुई थी। जुम्मन शेख का चरित्र चित्रण कीजिए, तो जुम्मन शेख का चरित्र चित्रण की बात करें तो जुम्मन वैसे तो मिलनसार व्यक्ति था, परंतु उसने अपनी खाला के साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया, जिस कारण उसको पंचों की सहायता लेनी पड़ी। इसलिए जुम्मन को एक लालची आदमी भी कहा जा सकता है जिसे धन का बहुत लालच था। क्लियर है? तो इसी के साथ दोस्तों हमारी आज की ये कहानी का होता है समापन, और अगली कहानी मैं आपको प्रारंभ में ही बता चुका हूं, अगली कहानी हमारी होगी, अगली कहानी हमारी होगी पुरस्कार। क्या होगी दोस्तों? पुरस्कार, जो कि जयशंकर प्रसाद जी द्वारा रचित है, ठीक है ना। पुरस्कार पर हमारा, पुरस्कार कहानी पर हमारा अगला डिस्कशन होगा। सेशन कंटिन्यू करने का ही हम प्रयास कर रहे हैं, लेकिन कुछ अड़चने आ जाने के कारण अल्टरनेट तरीके से जो सेशन हो पा रहे हैं दोस्तों। मिलेंगे अगले सेशन में। जो नए स्टूडेंट हैं वो जान ले कि अगर आप प्रॉपर तरीके से हमारे साथ पढ़ना चाहते हैं तो आप Whatsup group या टेलीग्राम ग्रुप को भी हमारे साथ ज्वाइन करके जो है हमारे साथ अच्छे से कंटिन्यू रूप से, निरंतर रूप से आप जो है हमारे साथ स्टडी कर सकते हैं। Whatsup group या कहें कि टेलीग्राम ग्रुप पर आपको प्रॉपर लेक्चर जो भी हमारे सेशन होते हैं प्रॉपर तरीके से आपको प्रोवाइड किए जाते हैं, पर डे के रूप में प्रोवाइड किए जाते हैं। जो सेशन हमारे यूट्यूब पर होते हैं उसके लिंक पहले आपको ग्रुप पर ही अपलोड की जाती है। जो भी आपको नोट्स चाहिए होते हैं वो सब ग्रुप पर ही आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। क्लियर है? उम्मीद करता हूं सेशन आपको बहुत अच्छा लगा होगा और आपकी जो समस्या थी कहानी को लेकर के, कहानी के विस्तार को लेकर के, जो आपको पुस्तक में समझ नहीं आ रही थी तो वह सटीक रूप से संक्षिप्त आकार देकर के उसे समझाने का मैंने जो प्रयास किया है वो आपको जरूर, आपके लिए जरूर हेल्पफुल होगा। मिलेंगे अगले सेशन में दोस्तों इसी प्रकार की एक नई कहानी के साथ में। तब तक आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.